हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आप सभी को पता है कि आप सभी का बोर्ड का एग्ज़ाम 2024 में होने वाला है। फ्रेंड्स, यहाँ पे हम कक्षा 10 के प्रत्येक सब्जेक्ट का पर चैप्टर वाइज बहुविकल्पी प्रश्नों को आपको हल कराएंगे। फ्रेंड्स, आज हम महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्न को लिए हैं। ये वे प्रश्न हैं जो आपके पेपर में 2023, 2022, 2020, 19, 2018, 17, 16 और 2015 में यह सभी प्रश्न आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में आ चुके हैं। फ्रेंड्स, आपको कुछ ऐसे भी प्रश्न रहेंगे जो आपके कुछ एक्सपेक्टेड क्वेश्चन रहेंगे जो आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में वो सब प्रश्न आएंगे। फ्रेंड्स, आज हम विज्ञान के मानव नेत्र से संबंधित जितने भी बहुविकल्पी प्रश्न हैं उन सभी बहुविकल्पी प्रश्नों को यहाँ पे देखेंगे। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, मानव नेत्र से संबंधित प्रश्न को देखने से पहले मानव नेत्र से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट को देखते हैं, फिर इसके बाद सभी बहुविकल्पी प्रश्न आप आसानी से हल कर सकते हैं। फ्रेंड्स देखिए, आपको याद रखना है कि जो मानव का नेत्र होता है, ठीक है, उसमें आपका उत्तल लेंस प्रयोग होता है। कौन सा लेंस? उत्तल लेंस। ये कुछ पॉइंट बता रहे हैं, इसको आप समझ लेंगे तो आप सभी के सभी प्रश्न आप आ-, आसानी से हल कर सकते हैं। देखिए, जो उत्तल लेंस होता है इसे हम अभिसारी लेंस भी कहते हैं। क्या कहते हैं? अभिसारी लेंस। ठीक है, जितने भी पॉइंट बता रहे हैं एक अगला फ्रेंड्स आप सिर्फ देख लीजिएगा, फिर इसके बाद आपको बहुविकल्पी सभी इंपॉर्टेंट प्रश्न आपको हल कराएंगे। फिर इसके अलावा आपको याद रखना है फ्रेंड्स कि मानव नेत्र में दो दोष होते हैं, एक निकट दृष्टि दोष होता है। कौन सा दोष होता है? निकट दृष्टि दोष। ठीक है, देखिए निकट दृष्टि दोष में आपको याद रखना है कि निकट दृष्टि दोष को दूर करने के लिए कौन सा लेंस प्रयोग होता है? तो अवतल। कौन सा लेंस? अवतल लेंस। इसको याद रखिएगा साथ में। फिर इसके अलावा आपको होता है कि दूर दृष्टि दोष। क्या होता है? दूर दृष्टि दोष। देखिए दूर दृष्टि दोष को यदि आपको दूर करना है तो चश्मे में कौन सा लेंस प्रयोग होगा? तो वो होता है उत्तल लेंस। क्या होता है? उत्तल लेंस। ठीक, इसके अलावा फ्रेंड्स आप याद रखिएगा कि जो सामान्य नेत्र होता है, मानव का सामान्य नेत्र, ठीक है, तो उसकी जो दूरी कितना होता है? 25 सेंटीमीटर की दूरी पे वो रखी वस्तु को स्पष्ट रूप से देख सकता है। ठीक है, इसके अलावा फ्रेंड्स आप याद रखिएगा अपवर्तनांक से संबंधित कुछ पॉइंट। देखिए अपवर्तनांक, देखिए अपवर्तनांक में सबसे कम, देखिए एक तो होता है अपवर्तनांक किसका कम होता है और अधिक। ठीक, देखिए लाल का जो होता है अपवर्तनांक कम होता है, ठीक है, और अधिक किसका होता है? तो अधिक होता है आपका बैगनी का। ये याद रखिएगा, बैगनी, बैगनी रंग का अपवर्तनांक अधिक होता है और लाल रंग का अपवर्तनांक कम होता है। फ्रेंड्स इसके साथ में आप याद रखिएगा कि जब कोई व्यक्ति चंद्रमा से, चंद्रमा से आकाश को देखता है, किसको? आकाश को देखेगा ना, देखता। यदि चंद्रमा से कोई व्यक्ति आकाश को देखता है तो उस समय आपका आकाश जो होता है काला दिखाई देता है। कैसा दिखाई देता है? काला। ठीक है, तो इतने पॉइंट को आप याद रखिएगा। देखिए पहले याद रखना है, आप ध्यान देना है कि जो मानव का नेत्र होता है उसमें उत्तल लेंस प्रयोग किया जाता है, जो क्या होता है, अभिसारी लेंस होता है। निकट दृष्टि दोष को दूर करने के लिए अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है। दूर दृष्टि दोष को प्रयोग, दूर दृष्टि दोष है तो उसे दूर करने के लिए उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है। मानव का सामान्य नेत्र है तो 25 सेंटीमीटर रखी वस्तु का स्पष्ट रूप से देख सकता है। अपवर्तनांक के बारे में याद रखिएगा फ्रेंड्स कि लाल रंग का जो अपवर्तनांक होता है सबसे कम होता है, बैंगनी रंग का अपवर्तनांक जो होता है सबसे अधिक होता है। यदि आप चंद्रमा से आकाश को देखते हैं तो वह आपको आकाश कैसा दिखाई देता है? काला दिखाई देता है। इतना पॉइंट यदि आपको समझ में आ गया होगा तो चलिए आपको बहुविकल्पी प्रश्न बताते हैं। तो फ्रेंड्स ये आपके सामने पहला सवाल है कि नेत्र लेंस होता है। देखिए ये इसके सामने ऑप्शन अभिसारी होगा, अपसारी होगा, या दोनों होगा, या इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स अभी आपको बताया है कि जो नेत्र लेंस होता है उसमें कौन सा लेंस प्रयोग होता है? उत्तल लेंस। उत्तल लेंस को ही क्या कहा जाता है? अभिसारी लेंस कहते हैं। तो इसका सही जवाब होगा ए। तो नेत्र में कौन सा लेंस प्रयोग होता है? तो आपका अभिसारी लेंस प्रयोग होता है। ठीक है, आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि एक स्वास्थ्य मानव नेत्र के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी होती है। तो फ्रेंड्स अभी आपको बताए हैं कि एक सामान्य नेत्र रहेगा फ्रेंड्स तो 25 सेंटीमीटर की दूरी पर रखी वस्तु को स्पष्ट रूप से देख सकता है। तो इसका ऑप्शन शून्य होगा, अनंत होगा, या 25 सेंटीमीटर होगा, या 25 मीटर होगा। तो देखिए फ्रेंड्स आपको याद रखना है कितना होता है, 25 सेंटीमीटर होता है। तो इसका सही जवाब होगा सी। ठीक है, 25 सेंटीमीटर। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपके सामने अगला सवाल है कि स्वास्थ्य आँख के लिए दूर बिंदु होता है। तो फ्रेंड्स देखिए स्वास्थ्य आँख के लिए निकट बिंदु पूछेगा तो कितना होता है? 25 सेंटीमीटर। लेकिन स्वास्थ्य आँख के लिए दूर बिंदु पूछेगा तो कितना होता है? अनंत होता है। तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब होगा डी। फ्रेंड्स ये जितने भी प्रश्न है आपके बोर्ड के एग्जाम में ये प्रश्न कई बार रिपीट हो चुके हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसको आप जरूर याद रखिएगा। तो तीसरा का सही जवाब होगा डी वाला। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगला नंबर का सवाल है। जितने भी प्रश्न है फ्रेंड्स आपके बोर्ड के एग्जाम में आ चुके हैं, ठीक है, इसीलिए इसको आप अच्छे से पढ़िए। ठीक है, अब देखिए फ्रेंड्स आपके सामने जो अगला नंबर का सवाल है यहाँ पे देख सकते हैं चौथे नंबर का कि एक लेंस की फोकस दूरी 20 सेंटीमीटर है तो इसकी क्षमता पूछ रहा है। देखिए क्षमता पी इक्वल टू क्या होता है, पी इक्वल टू होता है वन अपान एफ। ठीक है, जहाँ पे ये मीटर में होगा तो ये फार्मूला लगता है, यदि सेंटीमीटर में बताना रहेगा तो यहाँ पे 100 लेंगे और बटा के स्मॉल एफ कर लेंगे, तब ये सेंटीमीटर में हो जाएगा। अब देखिए पी इक्वल टू क्षमता पूछा है, यहाँ पे फोकस दूरी देखिए सेंटीमीटर में दिया है, तो यहाँ पे जब सेंटीमीटर में दिया है तो ये वाला फार्मूला लगेगा, तो 100 बटा कितना हो जाएगा, फोकस दूरी कितना है 20 है, तो यहाँ पे लेंगे 20, 20 के बीस, बीस पाँच है सौ, कितने बार पाँच, पाँच, अब फ्रेंड्स देखिए क्षमता को हम डायोप्टर से दिखाते हैं, इसका मात्रक क्या होता है, डायोप्टर, और ये होता है इसको डी से दिखाते हैं, तो कितना हो जाएगा पाँच डायोप्टर या पाँच डी। तो इसका सही जवाब होगा पाँच डी। तो इसका सही जवाब क्या होगा, डी। इसके अलावा फ्रेंड्स आप याद रखिएगा कि जो क्षमता का मात्रक पूछता है पेपर में, क्षमता का मात्रक क्या होता है, डायोप्टर होता है, तो इसका याद रखिएगा मात्रक भी साथ में। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि मनुष्य के स्वस्थ नेत्र में प्रतिबिंब बनता है। यदि मानव का नेत्र स्वस्थ है तो उसका प्रतिबिंब याद रखिए कहाँ पे बनता है, रेटिना पे बनता है। इसको याद रखिएगा फ्रेंड्स, कहाँ पे बनता है प्रतिबिंब, तो रेटिना पे बनता है। तो इसका सही जवाब होगा रेटिना पर। इसका सही जवाब क्या होगा, ए होगा। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, यहाँ पे देख सकते हैं छठवां नंबर का, कि मानव नेत्र द्वारा किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनता है। अभी बताएं कहाँ पे बनता है, रेटिना पर। तो इसका सही जवाब होगा डी। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं जो सातवां नंबर का है कि निकट दृष्टि दोष से पीड़ित एक व्यक्ति को यह दोष दूर करने के लिए किस लेंस का दर्पण उपयोग किया जाता है। देखिए फ्रेंड्स अभी आपको बताएं कि निकट दृष्टि दोष है, किसी मानव में निकट दृष्टि दोष है तो उसे दूर करने के लिए आपको मानव के नेत्र में चश्मा जो होता है उसमें कौन सा लेंस यूज होता है, अवतल लेंस। ठीक है, ये होता है निकट दृष्टि दोष के लिए। यदि दूर दृष्टि दोष के लिए कहेगा तो कौन सा हो जाता है, वही उत्तल हो जाता है। इसको याद रखिएगा, उत्तल लेंस हो जाता है। ठीक है, यहाँ पे देखते हैं कि कौन सा होगा, तो अवतल लेंस। इस प्रश्न का सही जवाब होगा बी। आपके सामने आठवां नंबर का सवाल है कि दूर दृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति अपने चश्मे में प्रयुक्त करता है। फ्रेंड्स अभी बताया कौन सा, उत्तल लेंस। इसका सही जवाब होगा सी। ये सभी प्रश्न आपके देख लीजिए फ्रेंड्स, 2014, 13, 2019, ये सभी प्रश्न पूछे जा चुके हैं और इन्हीं सभी प्रश्नों से आपके बोर्ड के एग्जाम में प्रश्न बनते हैं, तब इन सभी प्रश्नों को आप जरूर याद रखिएगा। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है जो कि नौ नंबर का है। यहाँ पे देखते हैं कि दूरदृष्टि दोष के निवारण में प्रयुक्त किया जाता है। तो फ्रेंड्स अभी आपको बताएं कि दूरदृष्टि दोष के निवारण में उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है। ये भी उत्तल लेंस जो होगा कैसा होगा, पहले ऑप्शन को पढ़ते तब समझिएंगे। देखिए निश्चित फोकस दूरी का अवतल लेंस होगा, तो ये ऑप्शन तो गलत हो जाएगा आपका। निश्चित फोकस दूरी का उत्तल लेंस, ये भी ऑप्शन आपका सही हो सकता है। किसी भी फोकस दूरी का उत्तल लेंस, ये भी किसी भी फोकस दूरी का अवतल, तो देखिए अवतल तो होगा नहीं, अब उत्तल ही होगा। तो यहाँ से आप देखेंगे यहाँ पे दिया उत्तल लेंस और यहाँ पे भी दिया उत्तल लेंस, लेकिन जब इसको पढ़ेंगे फ्रेंड्स तो निश्चित फोकस दूरी का उत्तल लेंस, तो इसका सही जवाब बी वाला होगा, ना कि किसी भी फोकस दूरी का उत्तल लेंस। तो ये वाला गलत होगा, ये वाला ऑप्शन गलत होगा, लेकिन बी वाला क्या होगा, निश्चित फोकस दूरी का उत्तल लेंस आपको चश्मे में प्रयोग करना पड़ता है। ठीक है, समझ में आ गया होगा। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि दूरदृष्टि दोष के कारण प्रतिबिंब बनता है। तो फ्रेंड्स देखिए, दूरदृष्टि दोष में क्या होता है कि दूर की वस्तु आपको स्पष्ट रूप से दिखाई देती है, लेकिन निकट की वस्तु आपको स्पष्ट रूप से दिखाई देती नहीं है। तो दूरदृष्टि दोष में जो प्रतिबिंब बनता है वो रेटिना के क्या होता है, रेटिना के पीछे बनता है, इसको याद रखिएगा, ठीक है, रेटिना के पीछे प्रतिबिंब बनता है, इसीलिए दूर की वस्तु आपको क्या होता है, दिखाई देता है, लेकिन निकट की वस्तु आपको दिखाई नहीं देता है। तो इसमें देखिए कौन सा सही जवाब होगा, रेटिना से पीछे। देखिए दूरदृष्टि दोष में क्या होता है, दूर की वस्तु स्पष्ट दिखाई देती है, लेकिन निकट की वस्तु स्पष्ट दिखाई नहीं देती है। इसके द्वारा जो प्रतिबिंब बनता है रेटिना के पीछे बनता है। समझ में आ गया। दूरदृष्टि दोष को दूर करने के लिए कौन सा लेंस प्रयोग करते हैं, तो वो होता है उत्तल लेंस, ठीक है, कंफर्म। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, यहाँ पे देखेंगे ग्यारह नंबर का, दूरदृष्टि दोष से पीड़ित मनुष्य का निकटतम बिंदु स्थित होता है, कितना पे होता है? तो ऑप्शन है 25 सेंटीमीटर पर, 25 सेंटीमीटर से कम दूरी पर, या 25 सेंटीमीटर से अधिक दूरी पर, या अनंत पर। तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब होगा 25 सेंटीमीटर से अधिक दूरी पर होता है, ठीक है। क्यों होता है कि दूरदृष्टि दोष में दूर की वस्तु स्पष्ट दिखाई देती है, तो इसलिए 25 सेंटीमीटर से अधिक हो जाता है, ठीक है। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, यहाँ पे देख सकते हैं जो 12 नंबर का है कि दृश्य प्रकाश का तरंगदैर्ध्य परास कितना होता है। तो इसको आप फ्रेंड्स याद रखिएगा, ये पूछता है पेपर में, 400 से 800 नैनोमीटर होता है। कितना होता है? 400 से लेके 800 नैनोमीटर, तो बारहवा को हो जाएगा बी, ठीक है। अब चलते हैं अगले नंबर के। देखिए फ्रेंड्स आपके सामने 13 नंबर का सवाल है कि श्वेत प्रकाश के वर्ण क्रम में प्राप्त विभिन्न रंगों का क्रम अंग्रेजी में रंगों के नामों के प्रथम अक्षरों से बने निम्नलिखित शब्दों संकेतों द्वारा व्यक्त किया जाता है, ठीक है। यानी श्वेत प्रकाश को प्रिज्म से गुजारा जाता है तो सात रंगों में विभक्त होता है, ठीक है। तो उस सात रंगों का जो नाम होता है उसको अंग्रेजी के अक्षरों के द्वारा दिखाया जाता है। इसमें कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो देखिए फ्रेंड्स इसको याद रखिएगा, क्या बोलते हैं, वायब ग्योर, क्या होता है ये, ये सातों रंग, देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात, ये सात गो रंग है, ठीक है। तो इस प्रकार से देखिए इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, वाइब ग्योर। देखिए इस तरह देखेंगे सभी का, देखिए इसमें कुछ ना कुछ अंतर, देखिए वाई पहले कर दिया है, यहाँ पे जी पहले कर दिया है, यहाँ पे ओ पहले कर दिया, तो गलत हो जाएगा सभी ऑप्शन। इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला होगा। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि दोपहर के समय सूर्य श्वेत प्रतीत होता है क्योंकि उस समय प्रकाश का प्रकीर्णन न्यूनतम होता है। तो इसका सही जवाब ए वाला होगा कि प्रकाश का प्रकीर्णन न्यूनतम होने के कारण दोपहर के समय सूर्य श्वेत प्रतीत होता है। श्वेत मतलब होता है सफ़ेद, ठीक है फ्रेंड्स, श्वेत मतलब क्या होता है, सफ़ेद। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है जो पंद्रह नंबर का है देखिए 2018, 17, 13, 11 कितना इंपॉर्टेंट है, चार बार ये आ चुका है प्रश्न। क्या है? जब श्वेत प्रकाश की किरण प्रिज्म में से गुजरती है तो किस रंग की किरण के लिए सबसे अधिकतम विचलन, किसमें अधिकतम विचलन? फ्रेंड्स विचलन से संबंधित आपके पेपर 2023 में प्रश्न आ चुका है, आप जाके पेपर 2023 का देख लीजिएगा, उसमें यह प्रश्न पूछा है कि अधिकतम विचलन किसमें होता है। तो फ्रेंड्स देखिए विचलन से संबंधित यहाँ कंसेप्ट क्लियर कर लीजिए, ठीक है। विचलन अब यहाँ पे कम लिखिए और यहाँ पे अधिक लिख लीजिए, अधिक, ठीक है। देखिए लाल रंग का विचलन जो होता है सबसे कम होता है और बैंगनी रंग का विचलन जो होता है सबसे अधिक होता है, ठीक है। ये कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स आपको दिखाई नहीं दिया होगा, यहाँ पे क्या है कि विचलन लाल रंग का सबसे कम और बैंगनी रंग का सबसे अधिक होता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे पूछा क्या है आपसे, अधिक विचलन किसमें होता है? तो बैंगनी रंग का। इसका सही जवाब होगा सी, बैंगनी रंग का विचलन सबसे अधिक होता है। आपके सामने सोलहवां नंबर का सवाल है कि जब श्वेत प्रकाश कांच के प्रिज्म से गुजरता है तो प्रिज्म के आधार की ओर अधिकतम झुकी प्रकाश किरण का रंग होता है। तो सबसे अधिक झुकाव किसका होता है फ्रेंड्स? तो वह झुकाव होता है सबसे अधिक, वो होता है बैंगनी रंग का। इसका सही जवाब किसका होगा? बैंगनी रंग का झुकाव सबसे अधिक होता है, इसीलिए कहा जाता है कि उसका विचलन सबसे अधिक होता है। तो बैंगनी रंग का विचलन क्या होता है? सबसे अधिक होता है, इसीलिए इसका झुकाव भी सबसे अधिक होता है। आपके सामने अगला नंबर का जो सत्रहवां नंबर का है, ये भी पेपर में आपके पूछा जा चुका है। देखिए यहाँ पे 2016 में आ चुका है प्रश्न अपवर्तनांक से संबंधित, जो कि आपको स्टार्टिंग में ही आपको इसका कंसेप्ट बताए हैं। क्या है? कांच का अपवर्तनांक न्यूनतम होता है। तो कांच का अपवर्तनांक सबसे न्यूनतम किसका होता है? तो फ्रेंड्स देखिए अपवर्तनांक से संबंधित यहाँ पे आपको बताएं अपवर, यहाँ पे कंसेप्ट देखिए फ्रेंड्स, कंसेप्ट जानते रहेंगे तो आप सभी प्रश्नों का आंसर आसानी से दे लेंगे ना। अपवर्तनांक जो होता है देखिए किसका होता है? लाल, लाल का अपवर्तनांक सबसे कम और बैंगनी रंग का अपवर्तनांक सबसे अधिक होता है। इसको याद रखिएगा फ्रेंड्स, ये प्रश्न बहुत पूछता है। बैंगनी रंग का अपवर्तनांक क्या होता है? सबसे कम होता है। सॉरी दोस्तों, बैंगनी रंग का अपवर्तनांक सबसे अधिक, लाल रंग का अपवर्तनांक सबसे कम। यहाँ पे देखिए पूछा क्या है, न्यूनतम, न्यूनतम माने कम किसका होता है? तो लाल रंग का। तो चलिए देखिए यहाँ पे लाल रंग का अपवर्तनांक क्या होता है? सबसे कम। तो कांच का अपवर्तनांक न्यूनतम किसमें होता है? लाल रंग में। यहीं पे प्रश्न पूछता कि किसमें अपवर्तनांक अधिकतम होता है, तो वो होता है बैंगनी रंग का। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है जो 18 नंबर का यहाँ पे देख सकते हैं आप, ये भी देखिए 2019 और 2013 में पूछा जा चुका है अभी तक। कांच का अपवर्तनांक अधिकतम होता है, तो फ्रेंड्स कांच का अपवर्तनांक किसमें अधिकतम होता है? तभी कंसेप्ट पता है, बैंगनी रंग का अपवर्तनांक क्या होता है? अधिकतम होता है। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि प्रकाश का वह गुण जिसके कारण आसमान नीला दिखाई देता है। तो फ्रेंड्स आसमान का नीला दिखाई किसके कारण होता है? तो वह प्रकिरण के कारण होता है। तो इसका सही जवाब होगा सी, ठीक है।
आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। फ्रेंड्स, जितने भी प्रश्न कराए हैं वो सभी आप देखे होंगे, सभी किसी न किसी पेपर में पूछा जा चुका है। चंद्रमा से देखने पर आकाश दिखाई देता है, ये कंसेप्ट आपको स्टार्टिंग में ही बताए हैं कि चंद्रमा पर कोई व्यक्ति है, वहाँ से आकाश को देखा देखेगा तो उसको जो आकाश दिखाई देता है वो काले रंग का दिखाई देता है। कैसा दिखाई देता है फ्रेंड्स? काले रंग का दिखाई देता है। अब 21 नंबर का सवाल है, ये भी देखिए फ्रेंड्स 2018, 16 और 12 में पूछा जा चुका है कि प्रकाश के लिए किस रंग का प्रकीर्णन सबसे कम होता है। तो फ्रेंड्स इसका भी कंसेप्ट आप यहाँ पे देख सकते हैं प्रकीर्णन से संबंधित। देखिए प्रकीर्णन कंसेप्ट फ्रेंड्स, देखिए लाल लिख लीजिए और क्या लिखेंगे, बैगनी। यही पूछता है फ्रेंड्स, बार बार यही प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में पूछता है। देखिए प्रकीर्णन क्या होता है, सबसे कम लाल का, अधिक किसका होता है, बैगनी का। अब यहाँ से देखिए फ्रेंड्स कंसेप्ट निकलता है कि विचलन हुआ, अपवर-, अपवर्तनांक हुआ, प्रकीर्णन। विचलन, अपवर्तनांक और प्रकीर्णन जो होता है लाल रंग का, ये तीनों जो होता है लाल रंग का सबसे कम होता है और अधिकतम जो होता है बैगनी रंग का होता है। तो इससे आप याद रख सकते हैं कि बैगनी रंग का विचलन भी अधिक होता है, अपवर्तनांक भी अधिकतम होता है और प्रकीर्णन भी अधिकतम होता है। लेकिन लाल रंग का विचलन भी कम होता है, अपवर्तनांक भी कम होता है, प्रकीर्णन भी कम होता है। तो चलिए यहाँ प्रश्न को देखते हैं, प्रश्न क्या पूछ रहा है। प्रश्न यही है कि प्रकाश के लिए किस रंग का प्रकीर्णन सबसे कम होता है, तो वो होता है लाल रंग का। ठीक है, कभी भी प्रश्न पूछेगा तो इसमें कभी आपको कंफ्यूजन नहीं होगा। आपके सामने जो अगले नंबर का सवाल है, जो 22 नंबर का है कि निम्नलिखित में से सही कथन है। पहले इसको पढ़ेंगे तब इसमें से देखेंगे कौन सा सही कथन है। तो निकट दृष्टि वाला व्यक्ति दूर की वस्तु को स्पष्ट देख सकता है। ठीक है, दूर दृष्टि वाला व्यक्ति निकट की वस्तु को स्पष्ट देख सकता है। निकट दृष्टि दोष वाला व्यक्ति पास की वस्तु को स्पष्ट देख सकता है। दूर दृष्टि वाला व्यक्ति दूर की वस्तु को स्पष्ट नहीं देख सकता है। देखिए फ्रेंड्स, इसका भी कंसेप्ट आप सीख लीजिए। यदि कंसेप्ट जानते रहेंगे फ्रेंड्स, देखिए यहाँ पे लिखिए निकट, निकट दृष्टि दोष, क्या लिखेंगे, निकट दृष्टि दोष। यह हुआ निकट दृष्टि दोष। अब निकट दृष्टि दोष में क्या है फ्रेंड्स, यहाँ पे लिखेंगे निकट, निकट या पास, या फिर लिखेंगे दूर। फिर इसके अलावा यहाँ पे लिखेंगे दूर दृष्टि दोष, क्या लिखेंगे, दूर दृष्टि दोष। दूर दृष्टि दोष में क्या होता है, देखिए निकट दृष्टि दोष में निकट की वस्तु आपको स्पष्ट दिखाई देती है, लेकिन दूर की वस्तु आपको स्पष्ट दिखाई नहीं देती है, देती है तो ये होता है निकट दृष्टि दोष। ठीक है, निकट मतलब निकट की वस्तु दिखाई देगा लेकिन दूर की वस्तु दिखाई नहीं देगा। लेकिन दूर दृष्टि दोष में क्या होता है, दूर दृष्टि दोष में दूर की वस्तु आपको स्पष्ट दिखाई देती है लेकिन निकट की वस्तु आपको स्पष्ट दिखाई नहीं देती है। तो ये कंसेप्ट आपको क्लियर हो गया होगा। निकट में निकट की वस्तु दिखाई देती है, दूर की वस्तु दिखाई नहीं देती है। दूर दृष्टि दोष में क्या होता है कि दूर की वस्तु दिखाई देती है लेकिन निकट की वस्तु दिखाई नहीं देती है। अब चलिए कंसेप्ट पे आ जाते हैं। जब इसको पढ़ेंगे फ्रेंड्स, देखिए यहाँ पे क्या है, निकट दृष्टि दोष वाला व्यक्ति पास की वस्तु, पास मतलब होता है निकट की वस्तु को स्पष्ट देख सकता है, तो इसका सही जवाब होगा सी वाला। ठीक है फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए आपके मानव नेत्र से संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट बाईस क्वेश्चन थे उन सभी क्वेश्चन को आपको हल करके अब कंसेप्चुअल आपको बता चुके हैं। इन इस वीडियो का आप एक दो बार देख के इसका कंसेप्ट आप क्लियर कर लीजिएगा। ये आपके बोर्ड के एग्जाम के लिए यहाँ से प्रश्न हंड्रेड परसेंटेज बनता है और ज़रूर बनेगा 2024 में, ये गारंटी हंड्रेड परसेंटेज का। ठीक है, तो फ्रेंड्स देखिए आपको इसी प्रकार से सभी चैप्टर का आपको बहुविकल्पी प्रश्न आपको हल कराएंगे। ठीक है, और कंसेप्ट के साथ आपको सभी प्रश्न हल कराएंगे। फ्रेंड्स यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को साथ में सब्सक्राइब जरूर कर लें।